एपिसोड की शुरुवात में हमें अजीब सा हुमिनरेट अक्टोपस मौस्टर दिखाया जाता है जो की समंदर से बाहर निकल कर लोगों को डराते हुए लंबी-लंबी सैकने लगता है मगर उसकी बदकिस्मती यहां से हमारा बॉल डीमन गुजर रहा था जो इस अक्टोपस का हैपी बड़े कर देता है वैसे अब सायतामा भी इंटरनेट पर फीमस होने लगा है कुछ लोगों को तो लगता है कि सायतामा बहुत स्ट्रॉंग है अब कुछ लोगों को लगता है कि वो S-Class Heroes के काम का credit चुराता है होना हो पबलिक के दिल में सायतामा से related image बन चुकी है वैसे मुमें राइडर नाम का हीरो भी सायतामा को काफी follow करता है और internet पर भी वो सायतामा की हीरोगीरी के बारे में पढ़ता रहता है इसके बाद समंदर से काफी सारे जीब जीब तरह के sea monsters बाहर आने लगते हैं जो city में आकर अपने usual style में इंसानों को टराना start कर देते हैं और वो अपने आपको SC folks introduce करते हैं और फिर जब यह लोग इंसानों पर हमला करने वाले थे तब ही यहाँ पर एक hero आ जाता है जिसका नाम stinger है और यह class A hero है और इन महाशे का weapon एक तरह की जाडू है महीं सैतामा के घर पर जैनोस सैतामा को बताता है कि मास्टा जी अब आपकी rank class C level 2 हो गई है और अब आप थोड़े ही दिनों में class B hero बन जाओगे और यह जानकर सैतामा भी काफी खुश है क्योंकि B class heroes को C class heroes की तरह weekly basis पर mandatory hero गीरी नहीं करने पड़ती और B class heroes के पास काफी ज्यादा freedom होती है मगर तभी टीवी पर news आने लगती है कि city में काफी सारे sea monsters आ गए हैं और यह monsters बहुत तबाई मचा रहे हैं और इस वक्त इन monsters का सामना हमारा बहादूर hero Stinger कर रहा है मगर अब वो लड़ते-लड़ते काफी ज्यादा ठक चुका है तो अगर कोई hero city J के पा की पंच में Stinger को कर देता है वही सायतामा और जैनोस भी बड़ी तेजी से city J की तरफ जा रहे थे मगर जैनोस सायतामा को छोड़कर आके निकल जाता है वही जब मुमें rider city J की तरफ जा रहा था तब ही उसे रास्ते में कुछ clown party मिलती है जो कि city को छोड़कर यहां से भाग नहीं है city में जो monster है उसे c class hero handle नहीं कर सकता और हमने सुनाए कि उस monster ने एक ही पंच में एक a class hero का happy birthday कर दिया है मगर rider उनकी बाते बिना सुने ही city की तरफ जाने लगता है वही उस बड़ी से monster पर एक दूसरा hero दूर से नज़र रख रहा था मगर monster बड़ी तेजी से उस hero त prisoner का नाम पूरी पूरी prisoner है और ये भी एक s class hero है वैसे prisoner के साथ साथ यहां पर sonic भी मौझूद था यहां पर हमें clear होता है कि यह दोनों अभी अभी जेल तोड़कर भागे हैं तो sonic पूछता है कि तुम तो एक hero है ना तो तुम जेल में क्या कर रहे थे तो prisoner proudly बोलता है कि पचाने आ गया और फिर वो सी मौस्टर भी यहां पर आ जाता है तो पूरी पूरी बैटल के लिए ready हो जाता है और फिर इन दौनों मौस्टर के बीच में बड़ी तगड़ी fight चालू हो जाती है और इस fight में पूरी पूरी के कपड़े फट जाते हैं यह शायद इस वीडिय में वो पूरी पूरी को दूर उड़ा देता है इसके बाद सोनिक उस मौस्टर से पूचता है कि तुम कौन हो तो सी मौस्टर बोलता है मैं डीप सी किंग हूँ जानी सी मौस्टर का राजा और अब मैं धर्ती पर राज करने के लिए समन्दर से बाहर निकल कर आया हूँ इ इस monster की speed और power कई गुना भढ़ जाती है तो यह देखकर Sonic काफी जादा confused है कि ऐसा कैसे हो सकता है इस monster की power अचानक से increase कैसे हो सकती है वही जब Saitama City J की तरफ जा रहा था मगर वो विचारा रस्ता भूल जाता है और वो गलियों में बटकने लगता है तो यह दोनों rider की cycle से City की तरफ जाने लगते हैं वहीं सी monster ने अब तक Sonic को पकड़ लिया था अगर Sonic भी एक ninja है वो अपनी ninja trick यूज करकर उस monster से बचकर निकल जाता है वैसे भी Sonic कोई hero थोड़ी है कि जो hero की तरह मरते दम तक लड़ता रहे वो मौका पाते ही यहां से भग नि पर Sonic की बातों का कोई भी असर नहीं पड़ता और वो seeking की direction में जाने लगता है मगर तभी उसे अंदाजा होता है कि seeking असल में city के shelter की तरफ जा रहा है जहां पर काफी सारे humans monster से बचने के लिए छुपे हुए हैं वहीं shelter में सभी लोग डरी हुए थे मगर seeking shelter की roof तोड़ कर अ बचाता है तो एक आदमी बोलता है कि please हम लोगों को हट मत करो हम लोग तुम्हारे सामने surrender करते हैं वैसे यह आदमी एक c class hero है और यह सी monster से डर कर इस shelter में छुप गया था और तो और यह hero seeking को देखकर अपनी pen भी गिली कर देता है मगर तभी इस hero की तरह कई और hero भी बाहर निकलाते हैं जाने कि यह heroes भी भीड में चुपे हुए थे मगर थोड़ी ही देर में monster इन heroes की band बजा देता है और जब यह monster पब्लिक को डरा रहा था अभी जैनोस भी यहां तक पहुच जाता है वहीं जब सायतामा और rider city की तरफ जा रहे थे तब ही सायतामा को sonic भागता हु यहां से तेजी से निकल जाता है कि थोड़ी ही देर बाद सायतामा यहां पर लौट कर आता है तो उसे rider कहीं भी दिखाई नहीं देता बस उसे तो rider का phone पढ़ा हुआ मिलता है जिस पर hero का staff बोल रहा था कि moment rider तुम्हें shelter की तरफ नहीं जाना चाहिए क्योंकि उस monster को तुम की साथ ही episode end होता है तो अबीक लिए good bye thanks for watching